दोस्तों, अगर आप शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड में इंटरेस्ट रखते हैं तो career bit के official financial YouTube channel FinoBit, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, मेक श्योर कि इस वीडियो को पॉज करते हुए डिस्क्रिप्शन के लिंक से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। आपको ज्ञात होगा 29 जुलाई 2024 को माननीय सुप्रीम कोर्ट में ऑनरेबल जस्टिस सुधांशु धूलिया जी की बेंच में एक केस सुना गया, जो 8 अप्रैल 2024 का क्लेरिफिकेशन एप्लीकेशन MP के स्टेट ऑफ MP के द्वारा जो दायर किया गया था, उस पर जो 8 अप्रैल का जजमेंट दिया गया क्लेरिफाई करते हुए, उसमें कुछ पॉइंट्स को लेकर के यहाँ पर चैलेंज किया गया था DELED के तरफ से। और ये किसी स्टेट का मैटर नहीं था, ये एक ऐसा केस था जो कि जितने भी राज्य में ऑलरेडी बीएड अपॉइंट हो चुके हैं, चाहे मध्य प्रदेश की बात कर लीजिए, इसके अलावा Bihar की बात कर लीजिए, यानी कि जहाँ जहाँ पर सब्जेक्ट टू आउटकम भर्ती हुई थी उसमें जो DELED कैंडिडेट थे वो अपना पक्ष रख रहे थे एडवोकेट के माध्यम से कि ये कहते हुए कि 8 अप्रैल का जो जजमेंट है उसमें जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि सब्जेक्ट टू आउटकम उन केस को माना जाएगा जो कि केस इंस्टीट्यूटेड बाय देम होगा, और वो देम जो वर्ड यूज हुआ था वो बीएड के लिए यूज हुआ था। यानी कि अगर कोई स्टेट बीएड को अलाउ नहीं करती है, ध्यान से सुनिएगा, अगर कोई स्टेट बीएड को अलाउ नहीं करती है और वहां पर बीएड कैंडिडेट कोर्ट को अप्रोच करते हैं और कोर्ट बीएड को एलिजिबिलिटी में शामिल करने के लिए आदेश देती है, लेकिन उनकी भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम रख लेती है, तो उन बीएड अभ्यर्थियों को राहत नहीं दी है सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन अगर कोई बीएड कैंडिडेट ऑलरेडी एडवर्टीजमेंट में एलिजिबल था, मतलब कि मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन उसमें शामिल था और उसके बाद से वो भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम हुई है, चाहे वो मैटर DELED ले गया हो कोर्ट में, तो उस सब्जेक्ट टू आउटकम को नहीं कंसीडर किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और ऐसे बीएड कैंडिडेट को राहत दिया गया है अगर उनकी ज्वाइनिंग 11 अगस्त 2023 से पहले हो चुकी है। तो यही मैटर सुप्रीम कोर्ट में गया था ये कहते हुए DELED की तरफ से कि चूंकि 2 साल, 3 साल, 4 साल से वो केस लड़ रहे थे, लेकिन हाई कोर्ट में ये मामला था और हाई कोर्ट के पास अथॉरिटी नहीं थी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में ये मामला ऑलरेडी पेंडिंग था, इसलिए सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का वेट करते हुए ये भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम हुई थी। अगर मैटर सुप्रीम कोर्ट में नहीं रहता तो 25 नवंबर 2021 के माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के जजमेंट के आधार पर हाईकोर्ट अपना डिसीजन दे देती और बीएड को अपात्र घोषित कर देती। तो एटलीस्ट आप जो वहां पर सब्जेक्ट टू आउटकम मैटर को डिफाइन किया गया है 8 अप्रैल 2024 के क्लेरिफिकेशन एप्लीकेशन में कि इंस्टीट्यूटेड बाय देम यानी बीएड के द्वारा अगर मैटर को कोर्ट ले जाया गया और कोर्ट के माध्यम से अगर बीएड को एलिजिबल किया गया तो उस मैटर को ही सब्जेक्ट टू आउटकम माना जाएगा। इसको इंस्टीट्यूटेड बाय देम वर्ड हटा करके वहां पर DELED वाले मैटर को भी कंसीडर आउट किया जाए, यानी अगर केस DELED ने किया है तो उस कंडीशन में भी यहां पर सब्जेक्ट टू आउटकम माना जाए और वहां पर भी बीएड को राहत ना दी जाए। इस मैटर को लेकर के DELED वाले कैंडिडेट सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाए थे। मैंने आपको इस मैटर पर डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से सूचित भी किया था कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उस केस को खारिज कर दिया है, यानी कि वो वर्ड हटाने से साफ इनकार कर दिया। उसी का कोर्ट ऑर्डर आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। श्री पंकज कुमार जी के द्वारा ये केस फाइल किया गया था union of India रिस्पोंडेंट में। उनतीस जुलाई 2024 को ऑनरेबल जस्टिस सुधांशु धुलिया और ऑनरेबल जस्टिस महादेवन जी के बेंच में ये केस लिस्ट किया गया था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो डीएलएड की तरफ से सीनियर एडवोकेट गोपाल शंकर नारायण सर थे और मनदीप कालरा जी थे, एओआर थे। बाकी अगर आप पिटिशनर की तरफ से देख सकते हैं पी जो रिस्पोंडेंट है मतलब बीएड की तरफ से पीएस पटवालिया सर यहाँ पर उपस्थित थे। और यहाँ पर देखिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्या कुछ कोर्ट ऑर्डर दिया है। We see no ground to interfere with the impugned judgment and order. Supreme court ये कह रही है कि जो 8 अप्रैल का जजमेंट था उसमें कोई भी ग्राउंड नहीं है इंटरफेयर करने के संदर्भ में। और इसी के तहत the special leave petition is accordingly dismissed, pending application if any shall also be disposed of. यानी इसी के आलोक में जितनी भी पेंडिंग एप्लीकेशन होंगी इस मैटर से रिलेटेड सारे निस्तारित कर दिए गए हैं। अब यहाँ पर दो चीज़ें प्रभावित हो रही हैं। पहला कि डीएलएड ये कह रहा है कि फिर हमारा दो साल तीन साल से जो हम हाईकोर्ट में केस लड़ रहे थे उसका तो कोई मतलब ही नहीं रह गया, क्योंकि भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम थी, हाईकोर्ट में मामला पेंडिंग था, सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा था, इस वजह से हाईकोर्ट के हाथ बंधे हुए थे, इसलिए डिसीजन नहीं दे पा रही थी। तो एटलीस्ट हमें हमारे मैटर को सब्जेक्ट टू आउटकम माना तो जाए। तो यहाँ पर देखिए सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन के कोर्ट जब हियरिंग चल रही थी तो बिल्कुल ये क्लियर किया था कि फ्रेश रिक्रूटमेंट में तो बीएड शामिल नहीं होगा, लेकिन जो ऑलरेडी अपॉइंट हो चुके हैं उनको कहीं ना कहीं दया भावना के तहत उनको सेव किया गया है बीएड की तरफ से, और इस वजह से बीएड उसमें इंटरफेयर नहीं करना, आ, मतलब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट 8 अप्रैल के जजमेंट में इंटरफेयर नहीं करना चाहती है। इंटरफेयर करने का मतलब ये हो जाएगा कि अगर इंस्टीट्यूटेड बाय देम वर्ड हटा लिया गया तो सीधे सा इसका इंपैक्ट उन राज्यों पर पड़ेगा जहां पर डीएलएड कैंडिडेट कोर्ट को अप्रोच किए थे। अब यहां पर देखिए बहुत सारे जो डीएलएड के कैंडिडेट्स हैं उनका ये प्रश्न रहता है कि कोई भी केस, कोई भी कैंडिडेट केस तभी करेगा जब उसका हित प्रभावित होगा। अब यहाँ पर बीएड ऑलरेडी मिनिमम एलिजिबिलिटी में शामिल था तो वहाँ पर उसको क्यों कोर्ट केस करने की ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए मैटर दो तरीके से हुआ था उस दिन। अगर आप डीएलएड एडवोकेट का आ, पूरा अगर उनका सुनेंगे तो उन्होंने ये कहा था कि देखिए अन्य राज्य में और जो जोधपुर में हुआ था, मतलब जोधपुर हाईकोर्ट में हुआ था, मतलब राजस्थान का मैटर, उसको एक साथ नहीं कंपेयर कर सकते हैं। राजस्थान में स्टेट ऑफ राजस्थान के द्वारा जो वहां पर रीट का विज्ञापन जारी किया गया था उसमें बीएड को वो एलिजिबल नहीं माने थे। बाकी अन्य राज्यों में स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बीएड को एलिजिबल मान रही थी। तो वहां पर चूंकि स्टेट ऑफ राजस्थान में बीएड कैंडिडेट मजबूर थे कोर्ट को अप्रोच करने के लिए, और वहां कोर्ट को अप्रोच करने के साथ जब वो मैटर चल रहा था तब वो एक तरीके से सब्जेक्ट टू आउटकम रखा गया था और बाद में उनको बाहर निकाल दिया गया था डिस्क्वालीफाई करते हुए। जबकि अन्य राज्यों में आप देखेंगे Bihar हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, तो यहाँ पर ऑलरेडी मिनिमम एलिजिबिलिटी में बीएड को शामिल किया गया था। तो यहाँ पर बीएड कैंडिडेट कोर्ट को अप्रोच करने का तो सवाल ही नहीं है। यही बात ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को डीएलएड के एडवोकेट ने ये सूचना दी कि जब यहाँ पर डीएलएड कैंडिडेट के पास कोई रास्ता नहीं था तब वो कोर्ट को अप्रोच करते हैं, और जब वो कोर्ट को अप्रोच करते हैं तो कोर्ट ने अपना डिसीजन नहीं दिया क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग था। अगर सुप्रीम कोर्ट में मामला पेंडिंग नहीं रहता तो 25 नवंबर 2021 के हिसाब से बीएड अभ्यर्थी हो सकता है कि इनएलिजिबल घोषित कर दिए जाते हैं, क्योंकि ये भले ही एक दूसरे राज्य का मामला था लेकिन जो नोटिफिकेशन क्वैश हुआ वो सेंट्रल लेवल का था, एनसीटी का गाइडलाइन था जिसे क्वैश किया गया था, और एनसीटी की गाइडलाइन के हिसाब से ही दूसरे राज्यों में या फिर सेंटर लेवल पर जो प्राथमिक स्तर की भर्ती होती है उसका विज्ञापन जारी होता है, या फिर उसके आधार पर जो बीएड अभ्यर्थी एलिजिबल होंगे या नहीं ये तय होता है। तो जब वो सेंट्रल लेवल का नोटिफिकेशन क्वैश हो गया, यानी कि उसका प्रभाव दूसरे राज्यों पर भी पड़ेगा, और अगर हाईकोर्ट का डिसीजन नहीं मानना है तो उस कंडीशन में अन्य राज्यों में जो हाईकोर्ट में मामले गए थे वो उस हाईकोर्ट के जजमेंट के आधार पर बीएड को इनएलिजिबल घोषित कर देते, लेकिन चूंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में था इस वजह से हाईकोर्ट ने डिसीजन नहीं दिया, इस वजह से इस मैटर को भी at least subject to outcome तो मानिए, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने कंसीडर करने से मना कर दिया है और केस को खारिज कर दिया है। इसका मतलब ये हो गया कि मध्य प्रदेश में और Bihar में जहां पर मैटर को डीएलएड कैंडिडेट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में अप्रोच किया गया था वहां पर राहत नहीं मिल, मिलेगी, क्योंकि जब तक यहां पर इंटरफेयर सुप्रीम कोर्ट करने के लिए तैयार नहीं होगी 8 अप्रैल के जजमेंट में, तब तक यहां पर राहत मिलने की संभावना कम है। और छत्तीसगढ़ वाले मामले में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर चूंकि ज्वाइनिंग 11 अगस्त 2023 के बाद हुई है तो वहाँ का मैटर अलग है, और स्पेशली ये जो श्री पंकज जी की याचिका पर जो उनतीस जुलाई 2024 को सुनवाई हुई है, इसका इम्पैक्ट मध्य प्रदेश में और Bihar में देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर बीएड कैंडिडेट खुद कोर्ट को अप्रोच नहीं किए थे, क्योंकि एज ए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो ऑलरेडी जो नोटिफिकेशन था स्टेट गवर्नमेंट का उसमें वो शामिल थे। और सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट ये है कि ऐसे बीएड कैंडिडेट को सब्जेक्ट टू आउटकम माना जाएगा जो कि मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो स्टेट गवर्नमेंट का एडवर्टीजमेंट होगा उसमें शामिल ना हो और किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ को वो कोर्ट को वो अप्रोच किए हों और कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा उनको राहत दी गई हो, यानी मिनिमम एलिजिबल माना गया हो और शिक्षक भर्ती में शामिल करने के आदेश दिए गए हों, लेकिन वो आदेश सब्जेक्ट टू आउटकम रख लिया गया हो फाइनल डिसीजन के, उसी सब्जेक्ट टू आउटकम को केवल कंसीडर किया जा रहा है। बाकी डीएलएड अगर कोर्ट को अप्रोच किया है तो उसे सब्जेक्ट टू आउटकम कंसीडर नहीं किया जा रहा है। खैर देखते हैं मध्य प्रदेश वाले डीएलएड कैंडिडेट भी इस मैटर को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं। साथ ही साथ Bihar वाला मैटर अगर आप देखेंगे छठे चरण वाला, तो वहां पर माननीय पटना हाईकोर्ट ने पहले आदेश दिया था, उसके बाद क्लेरिफिकेशन का डिसीजन आया, उसके बाद से जो वहां के स्टेट गवर्नमेंट है वो माननीय पटना हाईकोर्ट का ऑलरेडी डिसीजन जो है जिसमें छठे चरण से बीएड को बाहर करने का आदेश दिया गया था, उसको रिव्यू पिटीशन फाइल की गई है, जिस पर अभी तक सुनवाई नहीं हो पाई है। और स्टेट ऑफ Bihar के द्वारा छत्तीसगढ़ वाले मामले में जिसकी सुनवाई अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौबीस को होने जा रही है, ऑलरेडी एक आईए दाखिल कर रही है जिसके माध्यम से वो अपना पक्ष छत्तीसगढ़ वाले केस में रखेगी।
हालांकि स्टेट ऑफ BIHAR को इस वाले केस के साथ नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि दोनों केस एक दूसरे के कंट्राडिक्शन है। कंट्राडिक्शन इसलिए क्योंकि छत्तीसगढ़ वाला मैटर देखेंगे तो वहाँ पर ज्वाइनिंग 11 अगस्त के बाद हुई है और BIHAR वाले मैटर में देखेंगे तो 11 अगस्त के पहले हुई है। अब दोनों स्टेट आपस में ही एक दूसरे के आमने सामने हो जाएंगे। छत्तीसगढ़ ये बोलेगा, स्टेट गवर्नमेंट ये बोलेगी कि हम चूँकि 11 अगस्त के बाद ज्वाइनिंग हुए हैं, लेकिन हमारी प्रोसेस जो है वो पहले कंप्लीट हो रही थी, या फिर काउंसलिंग और ये सभी चीज़ों को लेकर के अपना पक्ष रखेगी। और वहीं पर BIHAR ये कहेगा कि हमें हम हमें सेव कर दीजिए क्योंकि हमारी ज्वाइनिंग ऑलरेडी 11 अगस्त से पहले हो चुकी है। तो दोनों एक दूसरे के कंट्राडिक्शन हो जाएंगे, जिसको लेकर के निश्चित तौर पर खामियाजा तो भुगतना पड़ेगा किसी ना किसी एक को। पक्ष मजबूत की अगर बात करें तो BIHAR स्टेट गवर्नमेंट का पक्ष ज़्यादा मजबूत है 8 अप्रैल के क्लेरिफिकेशन के हिसाब से, और जो छत्तीसगढ़ का मामला है वहाँ पर बीएड का पक्ष कमज़ोर हो जाता है, इसलिए क्योंकि इनकी ज्वाइनिंग 11 अगस्त 2023 के बाद में जाकर के हुई है। और सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार से 8 अप्रैल के जजमेंट में इंटरफेयर करने से मना कर दिया है, जब तक इंटरफेयर नहीं होगा तब तक छत्तीसगढ़ को राहत मिलने की संभावना कम दिख रही है। उम्मीद करता हूँ आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे और FinoBit चैनल को एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। फाइनेंशियल जो भी आपके गोल होते हैं अचीव करने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।